C I E T N C E R T के ज़रिए पेश है। तीसरी जमात के लिए माहौलियाती साइंस की समई दरसी किताब Aas Pass का आठवां सबक। पर फैलाएँ, उड़ते जाएँ। सफ़ा नंबर पचास। इस सफ़े पर एक दरख्त की शाखें दिखाई गई हैं। हर शाख पर मुख्तलिफ़ परिंदे मौजूद हैं। सर पर मेरे डैश है, सुंदर पंखों पर नाज है, सुंदर नाच दिखाता हूँ, कौमी परिंदा कहलाता हूँ। आसमान से सीधी आती हूँ, झट चूहा ले जाती हूँ। chonch है मेरी खांचे वाली, डैश हूँ मैं बड़ी निराली। हरे हरे हैं मेरे पंख, लाल है मेरी डैश का रंग। हरी मिर्च मैं खाता हूँ, डैश मैं कहलाता हूँ। काले काले डैश हैं मेरे और काला मेरी डैश का रंग। काऊं काऊं मैं शोर मचाता डैश। सफ़ा नंबर इक्यावन। कुहू कुहू आवाज़ लगाती, मध्यम मध्यम से गीत सुनाती, सबके मन को हूँ मैं भाती, देखो मैं डैश कहलाती। मरे जानवर खाकर मैं जग साफ करता हूँ, ऊँचे डैश में उड़ता हूँ, गिद्ध मैं कहलाता हूँ। रंग सिलेटी पंजे डैश गुलाबी डैश गुटरगूं की भर कर चाबी, दिन भर शोर मचाता हूँ, डैश मैं कहलाता हूँ। chonch है मेरी बड़ी निराली, सुई हो जैसे सिलने वाली, पत्ते सिलकर घर बनाऊँ, डैश chidiya मैं कहलाऊं। पेड़ के डैश में छेद बनाऊँ, उसमें छुपे कीड़े मैं खाऊं, ठक ठक करता जाता हूँ, कठफोड़वा कहलाता हूँ। सफ़ा नंबर बावन। आज जंगल में इतना शोर कैसा, मैं बिल्कुल सो नहीं सकता। प्यारे उल्लू सारे परिंदे अपनी अपनी बड़ाई बयान कर रहे हैं और शोर मचा रहे हैं। उल्लू बोला, अब ये शोर गुल बंद करो, ये कैसा झगड़ा, हम सभी में कुछ ना कुछ खास है। हमारे पर, पंजे, chonch और बोली अलग अलग है, मगर हम सभी परिंदे हैं। सोचो अगर हम सब एक जैसे दिखाई देते और एक सा खाते, बोली भी एक सी ही होती, तो कितनी बेरंग होती ये दुनिया।
सबक में जिन परिंदों के नाम आए हैं, उनमें से तुमने किस किस को देखा है, उनके नाम लिखो। यहाँ नाम लिखने के लिए खाली जगह दी गई है। अब बाहर जाकर देखो, तुम्हें कितने परिंदे दिखाई देते हैं। पेड़ पर, मैदान में, पानी में और झाड़ियों के Aas Pass. टेबल में परिंदों के नाम भरो और उस जगह पर सही का निशान लगाओ जहाँ तुमने उसे देखा था। अगर तुम्हें परिंदे का नाम नहीं मालूम हो तो उसकी कोई पहचान लिखो। अगर बच्चे बाहर परिंदों को देखने गए तो कागज़ पर उनकी तस्वीर को आसानी से पहचान सकेंगे। खाली जगहों को भरने के लिए ये ज़रूरी है कि बच्चों को परिंदों की खुसूसियत का इल्म हो, ख्वाह वो उनके नाम न जानते हों। सफ़ा नंबर तिरपन। यहाँ एक जदूल दिया गया है। जदूल का उन्वान है जहाँ तुमने देखा है। जदूल के छह कॉलम हैं। पहले कॉलम का उन्वान है परिंदे का नाम, दूसरे कॉलम का उन्वान है पानी में, तीसरे कॉलम का उन्वान है पेड़ पर, चौथे कॉलम का उन्वान है ज़मीन पर, पांचवें कॉलम का उन्वान है घर में और छठे कॉलम का उन्वान है उड़ते हुए। यहाँ आपके जवाबात के लिए खाली जगह दी गई है। क्या तुमने गौर किया है कि मुख्तलिफ़ परिंदों की chonch भी मुख्तलिफ़ होती है? नीचे कुछ परिंदों की chonch की तस्वीरें हैं, उनको गौर से देखो। ये किन परिंदों की चोंचें हैं, उनके नाम लिखो। खाली खाने में किसी और परिंदे की तस्वीर बनाओ और उसका नाम लिखो। यहाँ तीन मुख्तलिफ़ परिंदों की तस्वीर दी गई हैं। पहली तस्वीर में जो परिंदा है उसके सर पर एक ताज है। दूसरी तस्वीर में परिंदे का रंग स्लेटी है और ये काऊं काऊं करता है। तीसरी तस्वीर में जो परिंदा दिया गया है वो हरे रंग का है और इसकी chonch लाल है। यहाँ आपके जवाबात के लिए खाली जगह दी गई है। बच्चों में परिंदों के तईं दिलचस्पी में इजाफा करने के लिए उन्हें खामोशी से चिड़ियों को बगौर दिखाया जाए। उन्हें अपने मुशाहिदे को नोट करना भी आना चाहिए और उनसे कहा जाए कि कमराए जमात में सभी को बताएँ।
सफ़ा नंबर चौवन। यहाँ तीन खाने दिए गए हैं। पहले खाने में दिए गए परिंदे की chonch हुक नुमा है। दूसरी तस्वीर एक सफ़ेद रंग के परिंदे की है, जिसकी chonch लंबी है और गर्दन भी लंबी है। तीसरा खाना खाली है और आपके जवाबात के लिए खाली जगह दी गई है। जिस तरह परिंदों की chonch अलग-अलग किस्म की होती है, इसी तरह उनकी खुराक भी मुख्तलिफ़ होती है। कोई फल खाता है तो कोई बीज, कोई अंडे खाता है तो कोई मछली। तस्वीर में दिए हुए परिंदों को उनकी ग़िज़ा के साथ जोड़ो। यहाँ एक चार्ट दिया गया है, जिसकी बाईं जानिब मुख्तलिफ़ परिंदे हैं और बाईं जानिब उनके ज़रिए खाई जाने वाली ग़िज़ा है। पहली लाइन में गिद्ध की तस्वीर है और उसके सामने हरी मिर्च दिखाई गई है। दूसरी तस्वीर एक चील की है, उसके सामने एक मरा हुआ परिंदा है। तीसरी तस्वीर कठफोड़वे की है और उसके सामने चंद बीज हैं। चौथी तस्वीर एक तोते की है, जिसके सामने एक चूहा नज़र आ रहा है। पांचवी तस्वीर एक कबूतर की है, उसके सामने चंद चींटियाँ हैं। सफ़ा नंबर पचपन। क्या तुमने कभी गौर किया है कि परिंदों के उड़ने, चलने और गर्दन घुमाने के तरीक़े अलग-अलग होते हैं? मैना झटके से अपनी गर्दन आगे पीछे करती है। उल्लू तो अपनी गर्दन को काफ़ी पीछे तक घुमा सकता है। क्या तुम भी ऐसा कर सकते हो? कुछ परिंदे ऐसे होते हैं जो हमारी आवाज़ की नकल कर सकते हैं। क्या तुम ऐसे किसी परिंदे का नाम जानते हो? उसकी तस्वीर अपनी कॉपी में बनाओ, उसमें रंग भरो और उसका नाम भी लिखो। बाहर खुले में जाओ और परिंदों को देखो कि वो कैसे चलते हैं और गर्दन कैसे हिलाते हैं, उनके पर कैसे हैं और उनकी आवाज़ें भी सुनो। किन्हीं तीन परिंदों की आवाज़ की नकल करो, उनकी गर्दन हिलाने के अंदाज़ की भी नकल करो। अपने साथियों से कहो कि वो पहचानें कि तुमने किस परिंदे की नकल की है। परिंदों के पर मुख्तलिफ़ रंग, साइज़ और नमूनों के होते हैं। उनके पर उड़ने में मदद करते हैं।
और उनके बदन को गर्म भी रखते हैं। वक्तन फ़वक्तन परिंदों के पुराने पर झड़ जाते हैं और नए पर निकल आते हैं। तुमने भी परिंदों के गिरे हुए परों को अक्सर देखा होगा। परिंदों के गिरे हुए परों को इकट्ठा करो, उनके रंग रूप और हैत पर बातचीत करो। किसी परिंदे की तस्वीर अपनी कॉपी में बनाओ और उस पर पर चिपकाओ, उसका नाम लिखो। परिंदों के अलावा और कौन-कौन से जानवर उड़ सकते हैं? जवाबात के लिए यहाँ खाली जगह दी गई है। सफ़ा नंबर छप्पन। अगर तुम भी परिंदों की तरह उड़ सकते तो तुम कहाँ जाते, क्या क्या करते? यहाँ जवाबात के लिए खाली जगह दी गई है। अगर परिंदे उड़ ना सकें, बस अपने पैरों पर ही चलें तो क्या होगा? आओ बनाएँ मुर्गा। एक कोरा कागज़ लो। नंबर एक, इसे तस्वीर के मुताबिक नुक्तों वाली लाइन की जगह से मोड़ो। नंबर दो, तस्वीर में दिखाए गए नुक्तों वाली लाइन से कागज़ को आधा मोड़ो। सफ़े की बाईं जानिब कुछ तस्वीर दी गई हैं। पहली तस्वीर में एक चौरस कागज़ है जिसके एक सिरे पर दो नुक्तों वाली लाइनें हैं जो कि दाईं और बाईं तरफ तिरछी खिंची हुई हैं। दूसरी तस्वीर में दाईं और बाईं सिमत के कोने बीच में मोड़े गए हैं। नंबर तीन, अब कागज़ को नुक्तों की लकीर से तीर के निशान की तरफ मोड़ो। इस तस्वीर में दोनों तरफ के कागज़ के हिस्सों को आपस में जोड़ दिया गया है। चौथी तस्वीर में दिखाए गए तरीके से कागज़ को मोड़कर मुर्गे की chonch बनाओ। इस तस्वीर में इस कागज़ को आखिरी हिस्से से ऊपर की तरफ मोड़ा गया है। नंबर पाँच, अब लाल रंग के कागज़ को मुर्गे की कलगी की शक्ल में काटकर उसके सर के ऊपर चिपका दो। नंबर छः, एक छोटे से काले रंग के कागज़ को गोल काटकर मुर्गे की आँख बनाकर जगह पर चिपकाओ। बाईं तरफ दी गई तस्वीर में मुर्गे की कलगी और आँख बनाई गई है। बस हो गया तुम्हारा मुर्गा तैयार। इसी के साथ चौबीस असबाक की किताब Aas Pass का आठवां सबक पर फैलाएँ, उड़ते जाएँ मुकम्मल होता है।
सौती ताउन, तलत खान।
अभी आप सुन रहे थे ये ध्वनि पाठ्य पुस्तक। तकनीकी नियंत्रण बटी लैंगलिंगडो, तकनीकी सहायक विकास सांगवान, निर्माण सहयोग मीनाक्षी कुकरेती, निर्माण एवं निर्देशन वंदना अरिमर्दन तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.